तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो जितने भी sunny deol साहब के फैंस हैं, यानी कि पाजी के फैन हैं भाई, उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात यहाँ पे दोस्तों निकल के आई है। चलो मान लिया कि Gadar3 आगे बढ़ चुकी है, लेकिन अभी कितना आगे बढ़ चुकी है और क्या है इसका सारा सिनेरियो, सब दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एंड lahore 1947, lahore 1947 से भी दोस्तों update निकल के आई है, बड़ी कमाल की update है। और तो और भाई अगर ये सच हो जाता है ना तो लिटरली भाई मज़ा दुगना तिगना चौगुना हो जाएगा। मतलब दोस्तों अब जो है sunny deol साहब के जितने भी फैंस हैं ना, उनके लिए लॉटरी वाली बात है ये, बिल्कुल लॉटरी वाली। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखना, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिसने भी नहीं किया हो, और तो और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लिया करो, इतनी मेहनत से हम लोग update लेके आते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों अभी यहाँ पे क्या चल रहा है, देखिए Gadar2 की रिलीज़ के बाद में आप लोगों को पता होगा Gadar2 release हुई, उसके कुछ टाइम के बाद में यानी कि एक या दो हफ्ते के बाद में अनिल शर्मा ने ये डिक्लेयर कर दिया था मीडिया में आके कि भाई हम अब Gadar3 भी बनाने की सोच रहे हैं, लेकिन उसमें हम इतना टाइम नहीं लगाएंगे जितना टाइम Gadar1 से Gadar2 में लगा, यानी कि Gadar1 से Gadar2 में 20 साल का टाइम लगा। तो उनका कहना यह था कि इतना टाइम अब हम नहीं लगाएंगे, हम इस काम को जल्दी करेंगे। और तो और जल्दी कितना करेंगे, 2024 की यहाँ पे न्यूज़ भी आनी शुरू हो गई थी, मतलब अब ये मूवी अगले साल आएगी, यानी कि Gadar2 आई है 2023 में, Gadar3 आएगी 2024 में। लेकिन अभी दोस्तों यहाँ पे एक नई बात निकल के आई है। वो नई बात यह है कि सबसे पहले बता दूं कि अभी अनिल शर्मा अपनी एक अनदर मूवी यानी कि खुद की प्रोडक्शन हाउस में उनकी बन रही है जर्नी नाम से, और उसमें आपको उत्कर्ष शर्मा एंड नाना पाटेकर भी दिखे होंगे, जो अभी कुछ दिनों पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें नाना पाटेकर ने अपने ही क्रू मेंबर्स में एक अदर पर्सन को जो शूटिंग में आए हुए होते हैं, मतलब फैंस लेवल का कोई बंदा होगा, उसको अपने ही क्रू मेंबर का बंदा समझ के जो है मार दिया था, तो वो काफ़ी वायरल हुआ था। तो वो सेट था अनिल शर्मा का और जर्नी मूवी की वो शूटिंग कर रहे थे। अब यहाँ से दोस्तों देखा जाए तो अनिल शर्मा अभी ये जर्नी मूवी की शूटिंग में बिजी हैं। अभी क्या है, दिसंबर चल रहा है, सॉरी नवंबर चल रहा है, दिसंबर लगने वाला है। अभी देखो उसकी शूटिंग चल रही है, अभी शूटिंग खत्म होगी, फिर उसके बाद उसका पोस्ट प्रोडक्शन का काम चालू होगा, उसके बाद में फिर वो जब मूवी जाके लगेगी तो यानी कि समझ लो 2024 में ही इस मूवी को लगना है, यानी कि अगले साल में। तो फिर अब Gadar3 का 2024 में आना तो मुमकिन है ही नहीं, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे sunny deol साहब भी बिजी हैं एंड अनिल शर्मा साहब भी बिजी हैं। क्योंकि Gadar3 देखो एक ऐसी मूवी होने वाली है जिसको एक सुकून से और टाइम निकाल के बनाया जाए और एक एक चीज़ पे बनाया जाए तो ही वो मूवी काफ़ी अच्छी बन सकती है। लेकिन यहाँ पे अभी ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा, क्योंकि अनिल शर्मा भी बिजी हैं एंड sunny deol साहब भी बिजी हैं। अब अनिल शर्मा इस मूवी को ख़त्म करने के बाद में वो फिर Gadar3 की कमान संभालेंगे और इधर sunny deol साहब अपनी 2-3 फिल्में भी ख़त्म कर लेंगे। अब निकल, निकल के बात आती है कि भाई Gadar3 अब कब आएगी, तो दोस्तों बात निकल के आ रही है कि Gadar3 अब आपको 2025 में देखने को मिलेगी।
यानी कि 2025 15 ऑफ अगस्त इंडिपेंडेंस डे पे, इंडिपेंडेंस डे पे ये लोग उस मूवी को रिलीज़ करने की सोच रहे हैं। अभी जैसे कि न्यूज़ आ रही है, अभी हाल फिलहाल में जो बात निकल के आई है, 2025 के 15 अगस्त के मौके पे ये लोग Gadar3 को रिलीज़ करेंगे। और तो और देखा जाए भाई, देखो ऐसा होता है कि प्लानिंग तो चलो हो जाती है, लेकिन फिर मूवी में बनने में टाइम लगता है, कुछ ऐसा चीज़ें आ जाती हैं उस मौके पे जो कि आगे पीछे थोड़ा सा हो जाता है। तो मैं खैर मेकर्स तो पूरी पूरी कोशिश यही करेंगे कि मूवी को 15 अगस्त के मौके पे ही रिलीज़ किया जाए, वरना तो आ, मुझे लगता है कि आगे पीछे हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये कोशिश तो पूरी करेंगे कि 15 अगस्त के मौके पे ही हम Gadar3 को रिलीज़ कर दें। अब देखो अगले साल अभी sunny deol साहब की कितनी मूवीज़ आने का यहाँ पे जो है पंगा लग रहा है। देखो सबसे पहले तो lahore 1947 एंड Ramayana। Ramayana ऐसा नहीं है कि भाई वो मिड में आएगी, वो हो सकता है लास्ट में भी आए, मतलब 2024 के मिड में मुझे नहीं लगता है कि आ सकती है, क्योंकि लास्ट में ही लगता है। हो सकता है 2025 के फर्स्ट हाफ में भी आ जाए, यानी कि जनवरी फरवरी में। तो रामायणा की अभी यहाँ से कोई भी न्यूज़ निकल के नहीं आ रही है कि वो 2024 में आएगी। हाँ, sunny deol साहब की बाप सूर्या, ये लगता है कि इसकी प्रॉपरली ज़्यादातर जो है शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है। बाप की तो ज़्यादातर मूवी शूट हो चुकी है, बस एक दो गाने हैं जो कि शूट होने हैं, वो मुझे लगता है कि शायद वो एक अच्छा मौका देख के रिलीज़ कर दें। लेकिन बाप और सूर्या इतना बड़े प्रोजेक्ट नहीं है जितना बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पे रामायणा एंड lahore 1947 है। अब देखा जाए lahore 1947 है भाई, जब से sunny deol साहब को मिली है तो वो लाइमलाइट में बन चुके हैं, यानी कि lahore 1947 से उनको एक दोबारा से जो फैंस के दिलों में एक आस सी लग जाती है कि sunny deol साहब को हम दोबारा से बड़े पर्दे पे देखेंगे। भाई इससे पहले भी बाप का भी जो है चर्चा था एंड सूर्या का भी चर्चा था, लेकिन जब तक ऐसा कोई इतना बड़े लेवल पे पब्लिक नहीं पूछ रही थी कि भाई यूं यूं यूं, लेकिन जब से lahore 1947 का अनाउंसमेंट होता है तब से भाई sunny deol साहब को दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग जो है उनकी बढ़ती चली गई एंड उसका जो है चर्चा भी होने लगा। तो यहाँ पे lahore 1947 की जो दोस्तों न्यूज़ आ रही है निकल के, उसकी शूटिंग स्टार्ट की भाई लगभग लगभग उसकी शूटिंग दोस्तों जनवरी में 2024 में, यानी कि अगले साल के फर्स्ट ही मंथ में जनवरी में ही इसकी शूटिंग को दोस्तों स्टार्ट कर दिया जाएगा। और तो और बताया जा रहा है कि 58 डेज़ का इसका शेड्यूल रखा गया है शूटिंग का, यानी कि 2 महीने तक इस मूवी की शूटिंग चलेगी और उसके बाद में इस मूवी को दोस्तों लगभग लगभग 15 अगस्त 2024 में इंडिपेंडेंस डे के मौके पे रिलीज़ कर दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों अब आप ये समझ लो कि sunny deol साहब की अब ज़्यादातर मूवीज़ अब आपको 15 अगस्त के मौके पे यानी कि इंडिपेंडेंस डे के मौके पे देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि जो गदर टू से एक ऐतिहासिक जो कमाई इन्होंने करी है वो काफ़ी काबिल तारीफ़ है। और तो और एक तरीके से पब्लिक जो अब मांग रही है sunny deol साहब को, वो सिर्फ और सिर्फ अब मुझे ऐसा लगता है या तो 26 जनवरी को या 15 अगस्त को ही sunny deol साहब की मूवीज़ देखना पसंद भी कर रही है पब्लिक ऑडियंस, जो sunny deol साहब के फैंस हैं और जो नहीं भी है भाई वो भी देखेंगे, देखते हैं, सभी देखते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई अगर sunny deol साहब का फैंस नहीं है तो वो नहीं देखेगा, भाई वो भी देखेगा, और जो तो हैं वो तो देखेंगे देखेंगे। अब देखा जाए जनवरी में जब इसकी शूटिंग स्टार्ट होगी भाई कुछ ना कुछ तो यहाँ से निकल के आया ही करेगा, और जब आया करेगा तो भाई आपका भाई आपको अपडेट ज़रूर देगा। और छोटी से छोटी चीज़ की यहाँ पे अपडेट मैं दूंगा, जहाँ से भी न्यूज़ आएगी भाई शूटिंग की मैं आपको ज़रूर बताया करूँगा। तो मज़े की बात यह है कि अगले साल आप लोगों को sunny deol साहब की दो या तीन मूवीज़ देखने को मिल सकती हैं। देखो रामायणा का मुझे अभी क्लियर नहीं है कि वो मूवी अगले साल आए, हाँ, लेकिन सूर्या और बाप ये मुझे लगता है कि ये मूवी आ सकती है। हाँ, अभी कुछ दिनों पहले एक और मूवी का मैंने अपडेट बताया था, सफ़र। तो भाई देखो वो जो मूवी का अपडेट है वो सफ़र नाम बिल्कुल सच ही बताया जा रहा है। ये एक सीन है जो कि वहाँ पे शूट हो रहा है और इसको शशांक साहब जो है इस डायरेक्ट कर रहे हैं और काफ़ी बड़े डायरेक्टर है, मराठी सिनेमा के काफ़ी अच्छा जाना ना माना जो है इस नाम है। और तो और ये पिक भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे sunny deol साहब अपने को स्टार के साथ में बैठ के कुछ गपशप कर रहे हैं। हो सकता है सीन का कुछ जो है इम्प्रोवाइजेशन हो रहा हो या कुछ भी हो रहा हो। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये कोई एड शूट तो नहीं है। देखो अगर एड शूट होता, बहुत सारे कमेंट्स में आ रहे थे कि भाई एड शूट है और सूर्या का सीन है, तो सूर्या का होता तो कहीं ना कहीं से बात निकल के आती। ये कोई नई मूवी है जो सफ़र है, जो I think so sunny deol साहब ने साइन कर ली होगी और अब हो सकता है कि वो उसको कंप्लीट भी कर रहे हो। एड शूट तो नहीं है, अगर एड शूट होता ना तो भाई आ जाता, अभी तक अभी तक आ जाता, हम तुम देख भी लेते, क्योंकि एड शूट में इतना टाइम नहीं लगता है, क्योंकि पिक आती है ना जब, उससे पहले पंद्रह दिन पहले शूट हो जाता है। ये नहीं कि शूट चल रहा है तो वहीं से किसी ने हाथों हाथ पिक ली और ट्विटर पे या किसी भी अदर सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी, ऐसा नहीं होता है, टाइम लगता है। क्योंकि जहाँ पे शूटिंग हो रही होती है ना, मतलब वहाँ पे जो डायरेक्टर होते हैं, क्रू मेंबर्स होते हैं, वो मना कर देते हैं कि भाई अभी हाल फिलहाल में बिल्कुल भी इसका पिक आप नहीं लोगे। वो इसलिए क्योंकि लीक हो जाएगा और बाद में दिक्कत होगी। वो जब तक नहीं होता जब तक वो टीवी पे नहीं आ जाता है। तो यहाँ पे अभी तक हमने कोई टीवी पे ऐसा कुछ भी नहीं देखा है, तो इसका मतलब यह है कि भाई ये मूवी का सीन है और ये लंबा चलने वाला है। और इसी वजह से यहाँ पे दोस्तों अब sunny deol साहब कुछ ना कुछ नया करने वाले हैं। अब वो काम पे लौट चुके हैं। अभी सफ़र मूवी से रिलेटेड, अभी सफ़र मूवी का यहाँ पे शूटिंग का अपडेट आया। अब धीरे धीरे फिर आपको lahore 1947 का भी देखने को मिलेगा। तो फिलहाल दोस्तों इंतज़ार तो मुझे बहुत है, आप लोगों को कितना इंतज़ार है मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। अभी तक के लिए इतना ही, मिलता हूँ आप तक अगली वीडियो में। Thanks for watching.